नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका हाल दिक स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल दुनिया सपनों की और दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं यदि आप सपने में अपने पूर्वजों को देखते हैं अपने मुरत परिजनों को देखते हैं तो इसका क्या आर में परिश्थिति कि निर्भण कि आपके परिजन आपको दिखाई दे रहे हैं तो आये दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं यदि आप सपने में अपने पूर्वजों को देखते हैं तो ये सपना आपको क्या संकेत देता है ये आपके लिए सुब होता है ये फिर असुब दोस्तों सपने में पूर्वजों को देखना एक सुप संकेत माना जाता है ये सपना आपको आने वाले भविश में किसी मनों कामना पूर्टी की और संकेत करता है और साथ ही आपके जीवन में खुश हाली और सुख सब्रद्धी की और भी संकेत करता है यानि कि आपको यदि पूर्वज दिखाई दे रहें तो इसका अर्थ है कि आपके उपर उनका आशिरवाद बना हुआ है और उनके आशिरवाद की वज़े से आपकी जीवन में कोई कठनाई नहीं आएगी किसी परिशानी का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा दोस्तों यदि आपको सपने में पूर्वज काफी खुश दिखाई देते हैं प्रशन मुद्र में दिखाई दे रहें तो इसका अर्थ है कि आपके पूर्वज आपसे काफी खुश हैं वहीं पर दोस्तों, यदि आपके पूर्वज सपने में रोते हुए दिखाई देते हैं, उतास देखते हैं, तो ये सपना एक असुप संकेत देता है, इसका अर्थ है कि आने वाले समय में आपको किसी मुश्किल, किसी संकट का सामना करना पड़ सकता है, और यदि आपके आपके द्वारा पूरी करवाना जाते हैं, और यदि आप सपने में पूर्वजों को आस्मान में देखते हैं, तो इसका अर्थ है कि उनकी आत्मा को मुक्ती मिल जुकी है, और यदि आप सपने में ये देखते हैं कि आपके पूर्वज आपको आसिरवात दे रहे हैं, तो इसका अर्थ है कि आने वाले समय में आपको किसी कारे में सफलता हासिल होने वाली है और येदि आप सपने में पूर्वजों को भोजन कराते हुए देखते हैं खुद को तो ये सपना भी एक सुप संके देदा है इसका अर्थ है कि आप जीवन में उन्नती प्रगती और सफलताइं हासिल करेंगे प्रीदि आप सपने में पूर्वजों को चुप चाप देखते हैं तो इसका अर्थ है कि वो आपको कोई संके देने की कोशिश कर रहे है जो आपको समझने की कोशिश करनी चाहिए तो दोस्तों मैं उम्मिद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया हुगा अगर पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और इस वीडियो को जादस जादस लोगों में शियर भी करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा नमस्कार दोस्तों